दीवाली के दो दिन बाद यानी कार्तिक महा के सुकलपक्ष की दृतिया तिथी पर भाई दूज का त्योहार मनाया जाता है रक्षाबंदन की तरह यह पर्व भी भाई बहन के लिए बेहत खास होता है इस पर्व को भाई आदूज, भाई टी का यम वृतिया भी कहा जाता है भाई दूज के दिन भाई को तिलक लगाने का सबसे अधिक महत्व होता है इस दिन बहने रोली और अक्षत से भाई को टीका करती है और उनकी लंबे उम्र की कामना करती है कहा जाता है कि इस दिन यदी विधी विधान से पूजा की जाए तो जीवन भर यम का भय नहीं सताता और भाई वहनों की कभी भी अकाल म्रत्यू नहीं होती है इस साल भाई दूज की सही तिथी को लेकर लोगों की मन में असमंजस की स्थिती बनी हुई है ऐसे में चलिए जानते हैं इस साल भाई दूज का पर्व कब है और इस दिन भाई को टी का लगाने का क्या महत्व है इस साल भाई दूज का त्योहार दो दिन यानी 14 और 15 नवंबर को मनाया जाएगा पंचांग के अनुसार कार्तिक महा के शुकल पक्ष की दृतिया तिथी की शुरूबात 14 नवंबर को दो पहर दो बच कर 36 मिनट से शुरू हो रही है इसका समापन 15 नवंबर को दो पहर एक बच कर 47 मिनट पर होगा अब जान लें कि 14 नवंबर को क्यू मनायी जाएगी भाई दूज तो आपको बता दें कि पंचांग के अनुसार भाई दूज की पूजा का समय 14 नवंबर को दो पहर एक बच कर 10 मिनट से दो पहर तीन बच कर 19 मिनट तक है इस दिन भाई दूज पर शोभन योग भी बन रहा है जिससे शुब फलदाई बताया जा रहा है 15 नवंबर को क्यू मनायी जाएगी भाई दूज आप ये भी जान लेजिए हिंदू धर्म में कोई भी त्योहार उदियातिती पर ही मनाया जाता है ऐसी में उदियातिती के अनुसार भाई दूज का पर्व 15 नवंबर को मनाया जाएगा इस दिन भाई को टीका करने के लिए शुब मूरत 10 बच कर 45 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 5 मिनट पर रहेगा आपको बता दें कि 14 और 15 नवंबर दोनों ही दिन भाई दूज मनायी जाएगी लेकिन आपको यह भाई दूज शुब मूरत में ही मनानी होगी अब तिलक करने की क्या विधी रहेगी आप ये भी जान लीजिए पौराणिक मानेता है कि इस दिन यम अपनी बहन यमुना के घर भोजन करने गए थे ऐसे में भाईयों को भी अपनी बहनों के सस्राल जाना चाहिए वहीं कुवारी लड़कियां घर पर ही भाई को तिलक कर सकती है भाई दूज के दिन सबसे पहले भगवान गनीश का ध्यान करते हुए पूजा अवश्य करनी चाहिए वहीं भाई को तिलक करने के लिए पहले थाली तैयार करने उसमें रोली, अक्षत और गोला रखे इसके बाद भाई का तिलक करें और गोला भाई को दे फिर प्रेम पूरवक भाई को मनपसंद भोजन कराएं, इसके बाद भाई अपनी बेहन से आशिरवाद ले और उन्हें भीट स्वरूप कुछ उपहार जरूर दे अब भाई दूज का क्या महत्व है ये भी आप जानीजे हिंदुधर में भाई दूज के पर्व को बहुत ही महत्वपून माना जाता है कहा जाता है कि ये पर्व भाई और बेहनों के बीच प्रीम और समर्पन का प्रतीक है भाई दूज पर बेहने अपने भाई के माते पर हल्दी और रोली का तिलक लगाती है ऐसी मानेता है कि यदि भाई बहन या मुना नदी के किनारे बैट कर भोजन करते हैं तो जीवन में एक सुख सम्रिध ही आती है 14 या 15 नवंबर साल कब है भाई दूज डेट को लेकर असमंजस में है तो आपको तारीक हमने बिल्कुल ही साफतोर पर शुब मुरत के साथ बता दी है आप भाई दूज दोनों ही दन मना सकते हैं लेकिन शुब मुरत का विशेश ध्यान दीजिएगा